नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं SSC phase 11 2023 का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो है एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। साथ ही साथ ये भी मैं बताऊंगा कि आप जो है किस प्रकार से चेक कर सकते हैं कि किस रीजन में कितने तरह की वैकेंसी है और उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है। देखिए, इसमें मल्टीपल जो है पोस्ट होते हैं, इसमें कुक के होते हैं, एमटीएस होते हैं, क्लर्क के होंगे और भी कई तरह के पोस्ट होते हैं। इसमें 10वीं पास हैं तो वो एमटीएस, कुक जैसे पोस्ट पर अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा 12वीं पास के लिए एलडीसी, डाटा एंट्री ऑपरेटर, इस तरह के पोस्ट होते हैं। इसके अलावा जो बड़े पद होते हैं वो ग्रेजुएशन लेवल पे भी होते हैं। तो इस तरह से वैकेंसी यहाँ पे निकाली जाती है। तो अगर आप एलिजिबल है तो जरूर फॉर्म को अप्लाई करिए। काफी मल्टीपल पोस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं अलग अलग रीजन वाइज। तो इसका नोटिफिकेशन भी आ गया। नोटिफिकेशन अभी सारी जानकारी बताई गई है कि किस रीजन में जो है कितने वैकेंसी है, कितने तरह के पोस्ट हैं, उसका एजुकेशनल लेवल क्या है। देखिए यहाँ पे ग्रेजुएशन एंड एबव का ये पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की। इसके वजह से और भी देख रहे हैं यहाँ पे चार्जमैन का जो है ग्रेजुएशन एंड एबव जैसे पोस्ट है इसमें। यहाँ देखिए ये मैं मैट्रिक लेवल पे है जो कि कैंटीन अटेंडेंट की मैट्रिक लेवल पे वैकेंसी है। इस तरह से देखिए लेबोरेटरी अटेंडेंट के ये भी मैट्रिक लेवल पे वैकेंसी है। तो इस तरह से आपको वैकेंसी को पहले चेक करना होगा। ये देखिए ये 12वीं लेवल वैकेंसी है जिसमें डिप्टी रेंजर की वैकेंसी है। इस तरह से तो इस तरह से आपको पहले चेक करना होगा कि आप किस रीजन के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं और उसका सीट है कि नहीं है। यहाँ पे देखिए कहीं कहीं जीरो भी है तो सीट भी देखना होगा और ये कोड आपको नोट कर लेना होगा कि इस कोड के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं। ये इसका जो है क्या है कोड है। तो फॉर्म भरने से पहले एक बार आप नोटिफिकेशन को जरूर यहाँ पे चेक करेंगे। पोस्ट नंबर यहाँ पे आप जरूर नोट कर लेंगे कि आप किसके लिए अप्लाई करेंगे, प्रीफरेंस देना होता है, फिर आप फॉर्म को भरना स्टार्ट करेंगे। देखिए यहां से आपको फॉर्म भरना है। अगर आपको डिटेल नोटिफिकेशन डाउनलोड करनी है तो आप यहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहां देखिए 6 मार्च के डेट में नोटिफिकेशन जारी हुआ है और साथ ही साथ dshelpingforever.com की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। अब यहाँ पे आपने पहले इससे जो है SSC का कहीं ना कहीं फॉर्म जरूर भरा होगा, जैसे एमटीएस का भरा होगा या जो है जीडी का भरा होगा या सीजीएल का भरा होगा या सीएचएसएल का भरा, कोई ना कोई फॉर्म जरूर आप भरे होंगे। आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर जरूर होगा जिसको यूजर नेम बोलते हैं और पासवर्ड आपको जरूर होगा। तो दोनों को आप यहाँ पे लिख देंगे पुराना वाला, उसके बाद से आप यहाँ पे कैप्चा कोड भर के लॉगिन कर लेंगे। सपोज आप जो है अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक करके जो है अपना राज्य चूज करेंगे किस राज्य से आप हैं और यहाँ पे अपना ईमेल या मोबाइल दोनों में से कोई ऑप्शन को लिखेंगे, सबमिट करेंगे ना तो दोनों पे ओटीपी जाएगा। दोनों में से कोई भी ओटीपी को वेरीफाई कर देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वहां शो कर देगा और बोलेगा कि आप एक अपना पासवर्ड बना लीजिए, तो पासवर्ड आप बना लेंगे। तो इस तरह से आप अपना पासवर्ड भी रिट्रीव कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर भी रिट्रीव कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको जो है क्या करना है करना है। अब आइए जानते हैं कैसे फॉर्म भरना है। तो मैं डायरेक्टली क्या करता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है तो मैं ऑलरेडी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेता हूँ। अगर आप पहली बार फॉर्म भर रहे हैं SSC का तो आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, नया रजिस्ट्रेशन जो है आप इजीली कर पाएंगे। चलिए हम यहाँ लॉगिन करते हैं। लॉगिन करते ही फ्रेंड्स आपका इस प्रकार से डैशबोर्ड खुल जाएगा और यहाँ पे देखिए आपका जो पोस्ट है वो दिखा रहा है फेज 11 2023 Selection Post, और यहाँ पे आपका जो है इंपोर्टेंट डेट भी दिखा रहा है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको पोस्ट डिटेल्स चेक करने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे भी क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से जो है एक ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे आप अपना रीजनल वाइज जो है जानकारी को सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए सेंट्रल रीजन में देखना है, यहाँ पे पहला ऑप्शन चूज करेंगे और सर्च पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे दिखा देगा कि उस रीजन में जो है कौन कौन सी वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पे देखिए सेंट्रल रीजन में इस प्रकार से आपको दिखेगा कि इतनी सारी वैकेंसी जो है देखने को मतलब मिल रही है। तो इतने सारे वैकेंसी जो है सेंट्रल रीजन में दिखाए गए हैं। आप जानना है कि इस वैकेंसी का जो है क्वालिफिकेशन क्या है। जैसे मान लीजिए सपोज हम डेंटल टेक्नीशियन का देखना चाहते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या है, तो हम यहाँ व्यू डिटेल्स पे क्लिक कर सकते हैं। स्टॉकमैन का देखना चाहते हैं तो हम यहाँ व्यू डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखा देगा कि इसमें जो है बारहवीं पास मांगी गई है, यहाँ पे सब्जेक्ट क्वालिफिकेशन बोला गया है, यहाँ पे कितने पोस्ट हैं, किस कैटेगरी के लिए है, सब चीज यहाँ पे दिया गया है। तो आप इस तरह से एक बार जरूर चेक कर लेंगे। अब यहीं पे आपको देखिए अप्लाई का भी ऑप्शन मिलेगा, लेकिन रुकिए अभी अगर मान लीजिए अगर आपको जो है पहले से रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं और आप रजिस्ट्रेशन में कुछ भी मॉडिफाई करना चाहते हैं तो पहले से आप मॉडिफाई यहाँ कर लीजिएगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर सपोज आप जो है एमटीएस का फॉर्म फिल किए हैं या अगर आपने जो है सीएचएसएल का फॉर्म फिल किया हुआ है या जीडी का फॉर्म फिल किया हुआ है तो फिर आप रजिस्ट्रेशन में मॉडिफाई मत करिएगा, ध्यान रहे। तो जो क्वालिफिकेशन पर आप फॉर्म भरे हैं पिछला वाला, उसी क्वालिफिकेशन पे फॉर्म आप इसको भी भरेंगे। जैसे इसमें तीन तरह के पोस्ट हैं, दसवीं पास पे भी है, बारहवीं पास पे भी है, ग्रेजुएशन पास पे भी है। तो अगर आप यहाँ पे फॉर्म जो है दसवीं तक ही रजिस्ट्रेशन में दिए हैं जानकारी, तो बारहवीं तक ही दिए हैं, मेरे कहने का मतलब जहां तक आप दिए हैं उसी बेस पे फॉर्म को आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे, कोई मॉडिफाई नहीं करेगा अगर आप एमटीएस जैसे पोस्ट पे या सीएचएसएल जैसे पोस्ट पे अप्लाई ऑलरेडी किए होते हो। अब चलिए यहाँ पे करते हैं अप्लाई। अप्लाई पे क्लिक करते ही यहाँ पे इस प्रकार से आपकी सारी जानकारी खुल के आ जाएगी, जो कि आपको वेरीफाई कर लेना है कि हाँ ये सारा जानकारी सही है। नीचे आना है, यहाँ पे आपको राइटली आ जाना है region to which the post belong. आप अपना रीजन बताएंगे कि आप किस रीजन में फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, central region, eastern region, Karnataka Kerala region, Madhya Pradesh sir region. तो जो भी आप रीजन आवेदन देना चाहते हैं वो आप फ्री हैं, जो भी रीजन से देना चाहते हैं वो आप रीजन यहाँ पे चूज कर लेंगे। इसके बाद उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे पोस्ट जो है खुल के आ जाएगा कि आप बताइए कौन से पोस्ट कोड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था फ्रेंड्स कि आप जो है एक बार जरूर पहले से जो है यहाँ से चेक कर लेंगे नोटिफिकेशन से कि आप जो है कौन से पोस्ट कोड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल पोस्ट हैं और किसी एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए सपोज आप जो है लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ देखिए मैट्रिक पास है और यहाँ पे देखिए बोला गया है कि इसमें जो है आप देख सकते हैं 48 पोस्ट है और यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज भी देखना है कि किस कैटेगरी के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं। तो यहाँ पे मेरा जो पोस्ट कोड है वो क्या है, यहाँ पे हम समझेंगे एन डब्ल्यू ग्यारह सात सौ तेईस। तो नॉर्थ वेस्ट रीजन में ये है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ से जो है नॉर्थ वेस्ट रीजन चूज कर लेंगे और नॉर्थ वेस्ट रीजन चूज करते ही यहाँ पे वो जो है आ जाएगा, एन डब्ल्यू है, अच्छा एन डब्ल्यू है, ये north north western sub region है, एन डब्ल्यू, एन डब्ल्यू देखिए आ गया एन डब्ल्यू। और यहाँ पे जो कोड हमने चूज किया, मैंने एग्जांपल तो बताया एन डब्ल्यू ग्यारह आठ सौ तेईस, एन डब्ल्यू ग्यारह आठ सौ तेईस हम यहाँ पे देखेंगे ग्यारह आठ सौ तेईस है, तो यहाँ पे वो कोड यहाँ पे मिल जाएगा अभी हमको। ये देखिए ये वाला कोड हम यहाँ से क्या करेंगे, चूज कर लेंगे, देख रहे हैं ना। तो इस तरह से आपको क्या करना है, चेक करना है और यहाँ देखिए वो आ जाएगा। यहाँ देख रहे हैं ना, पोस्ट का नाम ऑटोमेटिक आ गया, क्वालिफिकेशन लेवल भी आ गया, ऑटोमेटिक आएगा। तो जो आप पोस्ट चूज करेंगे उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है सारा चीज बदलाव होगा। समझ में आ रहा है ना फ्रेंड्स। तो आप एक बार फॉर्म भरने से पहले यहाँ पे आप जो है सारी चीजों को चेक करेंगे कि आप किसके लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, ठीक है। ग्यारह सात सौ तेईस हम यहाँ पे जो है अप्लाई कर देते हैं ग्यारह सात सौ तेईस पे इस तरह से, ठीक है। तो आपको मैंने बता दिया कि कैसे आपको चूज करना है, किसी एक ही के लिए आवेदन दे सकते हैं और वो भी क्या करना है आपको पहले से यहाँ पे चूज करके रख लेना है कि आप किसके लिए आवेदन देना चाहते हैं। आप जिस भी रीजन से देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। तो एक बार नोटिफिकेशन को डाउनलोड करिए और उसको पढ़िए, समझिए, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई करिएगा। अब ये पूछ रहे हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन या experience ETC post has been read by me, इसको आपको टिक कर देना है। पोस्ट चूज करने के बाद से सारा खेल यहीं पे है, पंद्रह जो है सोलह यहीं पे, बाकी कोई नहीं है फॉर्म भरने में जानकारी ज्यादा चीज। फिर आपको उसी तरह से अपना जो है एग्जाम सेंटर चूज कर लेना है, जहां आप अपना एग्जाम सेंटर चूज करना चाहते हैं। अप्लाई आप जहां से मन करे वहां कर दीजिए, एग्जाम सेंटर जहां मन करे वहां चूज कर लीजिए। ये पूछ रहा है are you ex serviceman, yes no में बता देनी है। उसके वजह से ये सारे एक्स सर्विसमैन की जानकारी के लिए जो है रखा गया, बाकी सब डिसेबल आपको मिलेगा। डायरेक्टली नीचे आ जाना है। आप एज में छूट लेना चाहते हैं, अगर मान लीजिए जो एज बताया गया है नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग कि इस पोस्ट के लिए एज है, अगर आप जनरल से छोड़ के ओबीसी एससी एसटी से आते हैं तो आप एज में छूट ले सकते हैं, नहीं चाहिए तो नो भी आप कर सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से। समझ में आ रहा है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आपको क्या करना है बताना है। इसके बाद से जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आएगा कि आपका जो एन डब्ल्यू ग्यारह सात सौ तेईस जो पोस्ट है उसके लिए टेंथ बोला गया है, आप पास होने चाहिए, और वन ईयर ट्रेनिंग सर्टिफिकेट या diploma at least one year duration of medical laboratory technician या एनिमल जो भी है उसमें आपको दिखाएगा कि ये सब होना चाहिए, तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ चूज करेंगे और यहाँ पे आपको बता देंगे। फिर इंडिकेट योर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, आप मैक्सिमम कहाँ तक पढ़ाई किए हुए हैं ये भी यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो आप अपना डिग्री किए हैं तो डिग्री बता सकते हैं, ग्रेजुएशन किए जो मतलब जो भी आपने किया वो बता सकते हैं। अब यहाँ पे आपको वर्क एक्सपीरियंस पूछा गया है, तो अगर आपको वर्क एक्सपीरियंस मैंडेटरी है किसी पोस्ट के लिए तो आपको भरना जरूरी होगा, नहीं है तो आप इसे ऐसे एजिट छोड़ देंगे, इसको आप नहीं फील करेंगे वर्क एक्सपीरियंस। इसके वजह से आपको नीचे आनी है, यहाँ पे आपको जो है फोटोग्राफ अपलोड करनी है। फोटोग्राफ अपलोड करने का यहाँ पे सैंपल भी दिया गया। हम इसे एक बार क्या करते हैं, ओपन करके देख लेते हैं। देखिए ये इसका सैंपल है, देख रहे हैं ना, इस प्रकार से एक्सेप्टेबल फोटोग्राफ का सैंपल इन्होंने दिया हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा इन्होंने काम किया हुआ है। तो ये फोटोग्राफ का सैंपल आप देख लेंगे। इसी तरह से आपको फोटोग्राफ को अपलोड करनी है, यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करनी है। और ध्यान रहे जो फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है छह बारह दो हजार बाईस के बाद का होना चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे आपको क्या कर देना है, यस कर देना है। तो यही बस सिंपल है, आपको फोटोग्राफ चूज कर लेना है जो कि 20 से 50 के भी होनी चाहिए, सिग्नेचर जो है 10 से 20 के भी होनी चाहिए। उसके बाद से यहाँ पे आपको एग्री करना है, इस कैप्चा कोड को भरना है और प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू करने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो है जानकारी को वेरीफाई कर लेनी है कि जो भी अपने जानकारी लिखा है, भरा है, वो सब चीज सही है। अगर कुछ भी गलती है तो यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करते हैं, बोला कि आप बाद में एडिट नहीं कर सकते हैं, आपको ओके करना है। ओके करते हैं फ्रेंड्स, ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा प्रिंट वाले ऑप्शन पे। देखिए यहाँ पे आ गया एप्लीकेशन फॉर्म इज रिसीव्ड, यानी आपका फॉर्म जो है रिसीव्ड हो चुका है। Content not verified, content verified नहीं है। अब ये SSC वालों का काम है कि आपका कंटेंट वो लोग वेरीफाई करेंगे, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। यहाँ बोल रहा है कि do you want to process for payment, आप पेमेंट करना चाहते हैं, आपको यहाँ पे यस कर देना है। अगर आप जनरल ओबीसी से हैं तो आपको सौ रुपए का एप्लीकेशन फी देना होगा केवल मेल को। बाकी जितने भी कैंडिडेट्स हैं including female, SC, ST and all female, भले वो जनरल ओबीसी से आती हो, उनको भी यहाँ पे एप्लीकेशन फी नहीं लगता है। तो इसी स्टेप में उनका प्रिंट आउट निकल जाता अगर वो इस तरह के कैंडिडेट्स होते हैं। लेकिन जनरल ओबीसी से हैं, मेल है, तो आपको सौ रुपया यहाँ पे फी जमा करना होगा। यहाँ पे टिक करेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे और सौ रुपये का आपको एप्लीकेशन फी यहाँ पे पे करना होगा। देखिए यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे एसबीआई का नेट Banking है, अदर बैंक का नेट Banking है, यहाँ पे कार्ड का भी ऑप्शन है, यूपीआई का भी ऑप्शन है। जो भी आपके पास ऑप्शन है, इसमें से कोई भी ऑप्शन के माध्यम से क्या करेंगे आप जो पेमेंट को जमा करेंगे और जमा करके अगेन आप जो है लॉगिन करके जो है फाइनल प्रिंट आउट जो है इसका निकाल लेंगे, हार्ड कॉपी जो होता है। अगर पैसा फंस जाता है तो डबल वेरिफिकेशन का ऑप्शन आता है, वहां पे आप डबल वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन स्टेटस को भी चेक कर सकते हैं कि क्या अब स्टेटस रहा है मेरा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको जो है SSC phase 11 का जो है यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करना है। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।